हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे palazzo Pant का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन जिसे हम cutwork और Pintucks के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ये बुकरम का एक छोटा सा पीस लिया है जिसे लगभग मैंने 16 इंच लंबा लिया है पैंट की मोरी के बराबर, और चौड़ा ये 2 इंच है, ये देखिए। और अब हम इस पर cutwork ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। पहले एक बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे, ऐसे डबल फोल्ड करेंगे, और अब फिर से एक फोल्ड ऐसे, और अब हम एक फोल्ड इसको और करेंगे इस तरीके से। बस हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है। और अब हम इस पर cutwork ड्रॉ कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे राउंड कोई भी चीज़ लेके cutwork ड्रॉ कर सकते हो। मैं ऐसे ही कर रही हूँ, ये देखिए पेंसिल की मदद से। और अब हम अपनी मार्किंग के अकॉर्डिंग इसको कट भी कर लेंगे। तो अभी मैं आपको इसको खोल के भी दिखाती हूँ। तो ऐसे हमारा ये पूरा पैटर्न cutwork वाला कट हो गया है इस तरीके से। और अब हमें एक और पैटर्न कट करना है, सेम इसके जितना ही चौड़ा और इसके जितना ही लंबा। तो ऐसे हमारे ये दो cutwork कट चुके हैं। और अब हमने इनको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेना है। तो ये मेरी palazzo Pant वाला ही सेम फैब्रिक है। अब हम इसके ऊपर इसको इनको पेस्ट करेंगे ऐसे। थोड़ा सा गैप लेके आप पेस्ट करें क्योंकि हमें इनको अलग अलग कट करना है। तो पेपर पेस्टिंग यानी कि फ्यूज़ पेपर के साथ मैं इनको पेस्ट कर दूंगी, जो प्रेस के साथ अच्छे से चिपक जाती है फैब्रिक के साथ। तो ये देखिए मैंने इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और मैंने अपने cutwork के बिल्कुल ऊपर ऊपर मार्क भी किया है हल्का हल्का, ताकि हमें अपनी गोलाई प्रॉपर दिखाई दे सिलाई लगाते वक्त। तो अब हम इसको इस साइड से ऐसे फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो मैंने इसको साइड से फोल्ड करते हुए सिलाई भी लगा दी है। और अब हम इसको अपनी पैंट पे रख के स्टिच करेंगे। तो ये मेरी पैंट है और इसकी सीधी साइड लेनी है हमने, और ये इसकी मोरी वाली साइड है। तो cutwork को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे और अपने बिल्कुल cutwork की गोलाई के साथ साथ सिलाई लगा देंगे, बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे। लेकिन ये वाली सिलाई लगाने के पहले हम यहाँ पे एक रफ स्टिच करेंगे ताकि ये हिले ना जब हम यहाँ पे सिलाई लगाएं cutwork के साथ साथ। तो रफ स्टिच हमने कर ली है और अब हम cutwork के साथ साथ सिलाई लगा देंगे, बिल्कुल अपने बुकरम के किनारे किनारे।
तो ऐसे सिलाई हमारी ये लग चुकी है बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे और अब हमने ये वाले बीच वाले फैब्रिक को कट कर देना है। तो बिल्कुल ज़रा ज़रा सा मार्जिन लेंगे हम अपनी बुकरम के साथ साथ, एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए बाकी सारे फैब्रिक को हम ऐसे ट्रिम कर देंगे। तो ऐसे मैंने साइड वाले सारे फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है और अब मैं इसमें कट लगाऊंगी। तो कट आपने एक ये गुलाई में देना है इस तरीके से और एक बिल्कुल यहाँ बीच में देना है। ये आपका जो कट है ना सिलाई तक आना चाहिए, लेकिन ये ध्यान में रहे सिलाई ना कटे। तो कट्स भी हमारे लग चुके हैं और अब हम cutwork को पलट लेते हैं। तो एक एक करके हम cutwork को ऐसे पलट लेंगे। कट लगाने से इसमें फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया आती है। इस तरीके से हमने सारे cutwork को पलट लेना है। तो ये देखिए ऐसे हमने cutwork को पलट लिया है और अब हम प्रेस के साथ इसको अच्छे से बिठा देंगे। तो ये देखिए मैंने cutwork को आयरन के साथ अच्छे से बिठा लिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारे cutwork में। और अब हमने अपने cutwork के नीचे Pintucks वाला फैब्रिक स्टिच करना है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो Pintucks डालने के लिए मैंने ये पैंट में से ही फैब्रिक लिया है और ये लगभग साढ़े पाँच इंच चौड़ा है और लंबा जितनी हमारी पैंट की मोहरी है ना उससे हमने चार या पाँच इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि हमने इसमें Pintucks डालनी है। तो Pintucks डालने के बाद फैब्रिक कम रह जाता है। तो ये वाले फैब्रिक को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे इस तरीके से और यहाँ ऊपर वाली साइड से एक इंच फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। बिल्कुल सीधा सीधा आपने फोल्ड करना है ऐसे, और यहाँ पे किनारे की Pintucks लगा देंगे। तो एक Pintucks ऐसे हमारी ये लग चुकी है और अब हमने आधे इंच का गैप लेना है और अपनी दूसरी Pintucks भी इसी तरीके से किनारे की लगा देनी है। तो बस इसी तरीके से हमें आधे आधे इंच के गैप पे सारी Pintucks लगा देनी है पूरे फैब्रिक के ऊपर। तो ये देखिए ये Pintucks हमारी सारे फैब्रिक के ऊपर लग चुकी हैं और मैंने इनको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी दिया है और मैंने इनको दोनों साइड से इंटरलॉक भी कर दिया है फिनिशिंग के लिए। और अब हम ये Pintucks वाले फैब्रिक को अपनी पैंट के नीचे इस तरीके से रखेंगे और ऐसे स्टिच कर देंगे इसको यहाँ से। तो ये सिलाई हमारी ऐसे लग चुकी है और ये Pintucks वाला फैब्रिक पैंट के साथ स्टिच भी हो गया है। और अब हमने बिल्कुल अपने cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है।
तो ऐसे हमारा ये cutwork वाला पैटर्न पूरी तरह से तैयार हो गया है नीचे Pintucks वाले पैटर्न के साथ। और अब हमने जो दूसरा cutwork है ना वो नीचे वाली साइड की तरफ स्टिच करना है। तो चलिए हम उसको रेडी कर लेते हैं। तो ऐसे मैंने दूसरे वाले cutwork को भी एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया था। और अब हम cutwork के साथ बिल्कुल दो दो पैर का मार्जिन लेते हुए बाकी सारे फैब्रिक को ट्रिम कर देंगे ऊपर वाली साइड की तरफ से, इस तरीके से। सिर्फ दो दो पैर का मार्जिन ले, ज़्यादा ना लें। तो ये देखिए ऐसे मैंने सारे फैब्रिक को ऊपर से ट्रिम कर दिया है। और अब हम इसमें कट लगा लेंगे। तो कट हमें इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में लगाना है इसके। तो कट्स भी हमारे लग चुके हैं और अब हम इस पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ऐसे, और पानी के साथ ही अच्छे से बैठ जाएगा जब हम इसको प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से आपने फैब्रिक को अपने cutwork के साथ साथ ऐसे बिठाते हुए इसको अच्छे से प्रेस कर देना है आपने। तो ये देखिए मैंने पूरे पैटर्न को आयन के साथ ऐसे बिठा दिया है और ये आगे से इस तरीके से आ गया है। और अब हम इसको अपनी पैंट के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो पैंट को हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे और cutwork को भी इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके, और यहाँ पे बिल्कुल अपनी बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई भी हमारी ऐसे लग चुकी है। और अब हम cutwork को इस तरीके से सीधी साइड की तरफ कर देंगे। इसको इस तरीके से ऊपर की तरफ लाएंगे सीधी साइड की तरफ, और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे अपने cutwork के साथ साथ। तो ये सिलाई लगाने से पहले हम यहाँ पे बिल्कुल किनारे की सिलाई लगाएंगे नीचे वाली साइड की तरफ, और अब cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे। तो ऐसे ये नीचे वाला cutwork भी हमारा पूरी तरह से तैयार हो गया है। और देखिए कितना ब्यूटीफुल पैंट का डिज़ाइन हमारा ये तैयार हुआ है। और अब हम इस पर ये वाइट कलर के स्टोन पेस्ट कर देंगे बिल्कुल सेंटर में इसके। तो आप ऐसे किसी भी फैब्रिक ग्लू के साथ इनको पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ हम किनारे किनारे पे स्टोन लगाएंगे और एक एक बिल्कुल cutwork के सेंटर में लगा देंगे। तो ये देखिए स्टोन भी हमारे पेस्ट हो चुके हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ आपने इसकी लेंथ कितनी लेनी है। तो ये जो ऊपर वाला cutwork है इसके नीचे हम देखेंगे तो ये देखिए नीचे वाला बॉर्डर हमारा लगभग तीन इंच का रेडी आया है ऊपर वाले cutwork से नीचे। तो हमने जो अपनी पैंट की लेंथ है वो तीन इंच कम कट करनी है। तो चलिए अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं।
तो रेडी होने के बाद हमारी ये पैंट कुछ इस तरीके से आ जाएगी। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल डिज़ाइन हमारा ये ऐसे तैयार हुआ है। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो में मिलते हैं। Till then bye bye.